नमो नमः। मम नाम Sanjida. L P M public स्कूलम सर्वेषां हार्दिकं स्वागतम। प्यारे बच्चों, आज हम सब अपनी पाठ्य पुस्तक संस्कृत रत्नम के कक्षा सात के अष्टम पाठ प्रकरण है हरिद्वारम नामक पाठ का अध्ययन करेंगे। तो चलिए आज की कक्षा आरंभ करते हैं। हरिद्वारम, इसका हिंदी क्या होगा? हरिद्वार। इसमें हरिद्वार के बारे में बताया गया है। भारतवर्षे अनेकानि तीर्थस्थलानि सन्ति। भारतवर्ष में अनेक तीर्थ स्थल हैं। तेषु तीर्थेषु तेषु तीर्थेषु हरिद्वारम अन्यत अन्यतमम्। तीर्थों में हरिद्वार का महत्वपूर्ण स्थान है। इदं तीर्थ स्थलम पवित्रे गंगा तटे अस्ति। यह तीर्थ स्थल पवित्र गंगा तट पर है। गंगा सामीप्यात् इदं हरिद्वारं रमणीयं पावनं च अस्ति। गंगा के समीप ही यह हरिद्वार रमणीय और पावन है। अत्र गंगा स्वनैसर्गिक्या सुषमया परिपूर्णा अस्ति। यहाँ गंगा की प्राकृतिक शोभा अत्यंत परिपूर्ण है। प्राकृतिक शोभा से गंगा अत्यंत परिपूर्ण है। हिमालयस्य शिवालिक शाखा पर्वते परिवृतम् अस्ति इदं हरिद्वारम। हिमालय शिवालिक की पहाड़ियों से पूरे पर्वत ढके हुए हैं। यह हरिद्वार है। उत्तर उत्तराखंड राज्यस्य प्रसिद्धमिदं नगरमस्ति। उत्तराखंड राज्य प्रसिद्ध नगर है। उत्तराखंड राज्यस्य द्वितीया राज्यभाषा संस्कृतमस्ति। उत्तराखंड राज्य की द्वितीय भाषा द्वितीय राज्य भाषा संस्कृत है। हरिद्वारे न केवलं संपूर्ण भारतात् अपितु अन्येभ्यो देवेभ्यः अपि जनाः या तीर्थयात्रिणः भक्ताः च आगच्छन्ति। हरिद्वार न केवल संपूर्ण भारत में भी बल्कि अन्य देशों से भी लोग तीर्थयात्री बनकर आते हैं। ते गंगायां निमज्जनं स्नानं कुर्वन्ति, मंदिरेषु दर्शनं च कुर्वन्ति। इस गंगा में लोग स्नान के लिए डुबकी लगाते हैं और मंदिर के दर्शन करते हैं। यदा हरिद्वारेपि कुंभस्य आयोजनं भवति।
जब हरिद्वार में कुंभ का आयोजन होता है तदा मेलापकस्य दृश्यं भवति। तब मेला जैसा दृश्य होता है। तस्मिन् समये तत्र बहु सम्मर्दः भवति। इस समय वहाँ बहुत भीड़ होती है। हरिद्वारे हरि की पैड़ी इति स्थाने श्रद्धालवः स्नानं कुर्वन्ति। हरिद्वार में श्रद्धालुओं का विभिन्न स्थानों पर स्नान होता है। देश विदेशस्य भक्ताः कुंभ स्नातुम् आगच्छन्ति। देश विदेश के भक्त कुंभ में स्नान करने के लिए आते हैं। हरिद्वारे अनेकानि मंदिराणि दर्शनीयानि सन्ति। हरिद्वार में अनेक मंदिर दर्शन के लिए हैं। चलिए एक बार इसकी हिंदी फिर से देखिए। भारतवर्ष में अनेक तीर्थ स्थल हैं। इन तीर्थों में हरिद्वार महत्वपूर्ण है। इदम तीर्थ स्थलम यह तीर्थ स्थल के पवित्र, यह तीर्थ स्थल पवित्र गंगा के तट पर है। गंगा के समीप यह हरिद्वार रमणीय और पावन है। यहाँ गंगा की प्राकृतिक सुंदरता, यह गंगा प्राकृतिक सुंदरता से परिपूर्ण है। हिमालय शिवालिक की पहाड़ियों से बर्फ से ढके हुए हैं। यह हरिद्वार है। उत्तराखंड राज्य का प्रसिद्ध नगर है। उत्तराखंड राज्य प्रसिद्ध नगर है। उत्तराखंड राज्य की दूसरी राजभाषा संस्कृत है। हरिद्वार न केवल संपूर्ण भारत में भी हरिद्वारे न केवलम, हरिद्वार न केवल संपूर्ण भारत से ही अपितु देश के, बल्कि देश, अन्य देश के भी लोग तीर्थयात्री भक्त के रूप में आते हैं। वे गंगा में डुबकी लगाकर स्नान करते हैं और मंदिर में दर्शन करते हैं। यदा हरिद्वारेपि कुंभस्य आयोजनं भवति। जब हरिद्वार में कुंभ का आयोजन होता है तब मेला जैसा दृश्य होता है। इस समय वहाँ बहुत भीड़ होती है। हरिद्वार में विभिन्न स्थानों से श्रद्धालु आकर स्नान करते हैं। देश विदेश के भक्त कुंभ में स्नान करने के लिए आते हैं। हरिद्वार में अनेक मंदिर दर्शन के लिए हैं। तो इतना आप सब पढ़ लीजिएगा। दूसरे भाग में हम लोग इसके आगे के खंड को पढ़ेंगे।
तो चलिए उम्मीद करती हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। आप सब इसे अच्छे से पढ़ने का प्रयास कीजिए। ठीक है बच्चों, धन्यवादः।